Hey guys, welcome back. तो आज की वीडियो के अंदर क्विक update यहाँ पर bitcoin और मार्केट के बारे में देखेंगे और साथ ही में यहाँ पर कुछ बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें जो है आज के वीडियो में आपसे शेयर करूंगा, जहां पर आपको एक आइडिया मिलेगा मार्केट लीडर्स और जो वेल्स हैं वो किस तरह से चीज़ों को यहाँ पर मूव करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम चार्ट्स के ऊपर मूव करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा अभी तक अगर आपने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो यहाँ पर आप ज्वाइन करिए। यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड करने में हमको टाइम लगता है, लेकिन Telegram एक ऐसी जगह है जहाँ पर हम रेगुलर updates देते रहते हैं, जो भी news नहीं आती है या फिर कोई भी यहाँ पर चार्ट्स के अंदर update होते हैं btc ALTS के बारे में, वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हम शेयर करते हैं। तो यहाँ पर डेफिनेटली आप ज्वाइन करिए, क्योंकि अगर आपने नहीं ज्वाइन कर रखा है तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आप यहाँ पर डेफिनेटली मिस कर रहे हैं। crypto स्पेस में Telegram ज्वाइन करना बनता ही है हंड्रेड परसेंट यहाँ पर, राइट। तो अभी हम नेक्स्ट यहाँ पर मूव करते हैं bitcoin की price के ऊपर। और करंटली अगर हम यहाँ पर bitcoin को देखेंगे तो इसके बारे में हमने कल यहाँ पर Telegram पे update दिया था कि यहाँ पर एक पॉसिबल राइजिंग वेज यहाँ पर बन रहा है, जहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर ये थी कि रेजिस्टेंस यहाँ पर जो है bitcoin की price वो यहाँ पर फेस कर रही है 200 डेली ईएमए से, जो अगर आप बार बार देखोगे यहाँ पर bitcoin की price को रिजेक्ट कर रही है। और बॉटम में अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर है 200 डेली मूविंग एवरेज जो यहाँ पर bitcoin की price को बार बार सपोर्ट दे रहा है। अभी करंटली bitcoin की price को अगर आप देखोगे तो ये जो पैटर्न बन रहा था उसको उसने इनवैलिड कर दिया, क्योंकि यहाँ से हम ब्रेकडाउन करने के बाद भी अभी करंटली इस मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पर होल्ड कर रहे हैं। अगर ये होल्ड किया, ब्रेकडाउन नहीं आता है, तो ये पॉसिबली एक चैनल में कन्वर्ट हो सकता है। जो आप देख सकते हो यहाँ पर ये दो लाइंस हैं, ये चैनल की तरह यहाँ पर बन रही है, जो पॉसिबली इस तरह से यहाँ पर मूव कर रहा है। एनीवेज, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जोन जो अभी करंटली bitcoin के लिए है वो यहाँ पर यह है कि bitcoin की price अगर ऊपर मूव करना है तो यहाँ पर फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स का जो जोन है इसको अच्छे वॉल्यूम से ब्रेकआउट करे। अगर इसको हम ब्रेकआउट करते हैं तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है यहाँ पर bitcoin की price अराउंड फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स का जो जोन है वहां तक हमको जाते हुए देखने को मिल सकती है, जहां पर बहुत ही मुश्किल होगी bitcoin की price को इस एरिया को ब्रेक करने में। ये तो बहुत ही मेजर रेजिस्टेंस का जोन है। सारे moving averages, in fact twenty daily moving average जिसको हम ब्रेक करके आए वो भी इसी जोन पर जाता है, फोर्टी एट थाउजेंड से लेके ये फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स के जोन में, राइट। लेकिन ऑन दी अदर साइड अगर यहाँ पर जो bitcoin की price है वो यहाँ पर अच्छे मैसिव वॉल्यूम से ब्रेकआउट नहीं करती है एंड यहाँ पर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन कर जाती है, तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है यहाँ पर price थर्टी से लेके थर्टी फोर थाउजेंड डॉलर्स का जो जोन है वहां पर आ सकती है। तो करंटली यहाँ पर आपको bitcoin की price के अंदर दो इंपॉर्टेंट लेवल जो देखने हैं, वो पहला यहाँ पर है फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स का जोन। अगर यहाँ पर अच्छा हैवी ब्रेकआउट हमको देखने को मिलता है तो पॉसिबली हम यहाँ पर फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स का जो जोन है उसकी तरफ थोड़ा सा जा सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर bitcoin की price ने फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स के एरिया को ब्रेक किया अच्छे वॉल्यूम से, तो हम यहाँ पर लोअर जोन पे जा सकते हैं। तो करंटली ये बहुत एक इंपॉर्टेंट जोन है जिसको हमको अभी यहाँ पर क्लोजली थोड़ा सा यहाँ पर वॉच करना है। एक बार ये मूवमेंट हो जाता है फिर हम फर्दर यहाँ पर डिसाइड करेंगे कि किस तरह का price मूवमेंट हम यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम सबको यहाँ पर ध्यान रखनी है वो ये है कि अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो bitcoin के बुल रन के अंदर हमेशा हमको 20 वीकली मूविंग एवरेज जो है यहाँ पर हमको bitcoin की price को सपोर्ट देता है और वहां से बाउंस देखने को मिलता है। लेकिन इस बार यहाँ पर अगर आप देखोगे bitcoin की price जो है उसने यहाँ पर बाउंस नहीं लिया, इनफैक्ट हम उससे काफ़ी यहाँ पर नीचे आ गए हैं। तो यहाँ पर भी करंटली bitcoin की price जब तक यहाँ पर 20 वीकली मूविंग एवरेज जो अराउंड फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स के अराउंड आप मान सकते हो, उसके ऊपर वीकली क्लोजिंग नहीं आती है bitcoin को लेके be very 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 careful, क्योंकि अभी यहाँ पर जो ये डंप आया ये काफ़ी बड़ा मैसिव डंप तो आया है, लेकिन यहाँ पर एक जो बहुत इंपॉर्टेंट की लेवल हमको होल्ड करना था 20 वीकली मूविंग एवरेज, वो ब्रेकडाउन हो चुका है। या तो आने वाले टाइम के अंदर फटाफट उसके ऊपर रिवर्स करके उसके ऊपर क्लोजिंग मिल जाए तब we are back in the game. लेकिन जब तक वो चीज़ नहीं होती है, किसी भी लेवल का बाउंस है, हमको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है, थोड़ा सा यहाँ पर बेरिश और सतर्क रह के यहाँ पर चलना है, क्योंकि ध्यान रखना इस मार्केट में आप कंपीट कर रहे हो बड़े वेल्स, बड़े इंस्टीट्यूशंस, बड़े बड़े माइनर्स, इन सब के अगेंस्ट में, जो इस मार्केट को बड़े अच्छे से जानते हैं, उनका मार्केट में पूरा इन्फ्लुएंस है, उनके पास बहुत सारे पैसे, बहुत सारे bitcoin है, और वही लोग हैं जो इस मार्केट में सबसे ज़्यादा पैसा बनाना चाहते हैं, मून पे जाना चाहते हैं, वो हम लोगों को साथ में लेके नहीं जाना चाहते, बोलते रिटेलर्स तो बाहर निकलो फटाफट यहाँ पर। तो ये चीज़ ध्यान रखना, उनके अगेंस्ट में कंपीट कर रहे हो आप, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो जब तक वो price मूवमेंट नहीं आता है थोड़ा आप केयरफुल रहना, और मैं भी यहाँ पर थोड़ा सा केयरफुल और हल्का सा यहाँ पर जो है बेरिश रहूंगा, क्योंकि एक बहुत आपको मैं इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ, ये तो मैंने आपको की लेवल्स बता दिया जो आप यहाँ पर देख सकते हो। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले कल का वीडियो डेफिनेटली देखना जहाँ पर मैंने एक्सप्लेन करा है कि किस तरह से वेल्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स, एक्सचेंजेस, ये सारे के सारे मार्केट को मूव करने की कोशिश करते हैं और वीक हैंड्स को शेक आउट करने की कोशिश करते हैं और उनके bitcoin अपने ढीठ हाथों में लेके आ जाते हैं। तो ये वीडियो डेफिनेटली देखना। उसका एक बहुत बड़ा मैं आपको एग्जाम्पल यहाँ पर दूंगा। बैरी सिल्बर्ट जो यहाँ पर डिजिटल currency ग्रुप के यहाँ पर फाउंडर और सीईओ हैं, जो ग्रे स्केल को यहाँ पर ओन करते हैं, जो यहाँ पर around 24 billion dollars worth of bitcoin यहाँ पर ओन करते हैं। उन्होंने यहाँ पर ट्वेल्थ ऑफ मे को शाम को छह बज के पंद्रह मिनट इंडिया टाइम यहाँ पर एक ट्वीट किया, things are about to get interesting, right. अब उसके बाद अगर हम bitcoin की price चार्ट पे देखते हैं कि इन्होंने एग्जैक्टली कहां पर यह ट्वीट किया था, तो आप यहां पर देख सकते हो ट्वेल्थ ऑफ मे शाम के साढ़े छह बजे का मैंने टाइम लिया, जहां पर price थोड़ी ऊपर जंप करी थी, things are about to get interesting. And उसके बाद आप देख सकते हो bitcoin की price के अंदर जो एक्चुअल करेक्शन था वो यहाँ पर सीधे स्टार्ट हुआ, जहां पर bitcoin की price रुकी नहीं। आने वाले दिनों में हमको यहाँ पर करेक्शन के बाद करेक्शन, करेक्शन के बाद करेक्शन, आप देख सकते हो इस ट्वीट के बाद किस तरह से price मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिला। तो ये जब इतने बड़े लेवल के जो लोग हैं, जब ये कोई चीज़ ट्वीट करते हैं तो उनके पीछे हमेशा एक बहुत बड़ा मतलब होता है, और इन लोगों का जो स्टेक है वो बहुत बड़ा है। इन्होंने इनफैक्ट यहाँ पर डोज कॉइन को लेके ओपनली ये चीज़ बोली थी कि मैं डोज कॉइन को यहाँ पर शॉर्ट कर रहा हूँ। इतने बड़े लेवल के लोग कोई भी ऐसी चीज़ जो है पब्लिकली ऐसे पोस्ट नहीं करते जब तक उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न हो। और यहाँ पर अब ये जो ट्वीट है उस टाइम पे जो किया था, मैंने भी देखा था इस ट्वीट को, लेकिन I was thinking किस चीज़ के बारे में, we don't know, लेकिन now we get the idea किस चीज़ के बारे में इन्होंने यहाँ पर ट्वीट किया था। अब यहाँ पर इन्होंने एक ट्वीट को पोस्ट किया, चलो फिर भी इसको कोइंसिडेंस मान लेते हैं, लेकिन उसके बाद इन्होंने एक और ट्वीट किया, उसको भी आप यहाँ पर देखना।
इन्होंने यहाँ पर एटीन्थ ऑफ मे को ये ट्वीट किया, bitcoin dominance has bottomed out at forty percent, going to move up rapidly from here I think. और उसके बाद अगर हम यहाँ पर bitcoin डोमिनेंस का चार्ट देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो एटीन्थ ऑफ मे एंड उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर bitcoin की डोमिनेंस के साथ यहाँ पर क्या हुआ। तो क्या लगता है आपको कि कोइंसिडेंस है या एक्चुअल में कोई चीज़ यहाँ पर हो रही है? बाकी बैरी सिल्बर्ट को हम छोड़ते हैं, एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा जो यहाँ पर ट्वेल्थ ऑफ मे को हुई थी। वितालिक बुतेरिन, उन्होंने ट्वेल्थ ऑफ मे को यहाँ पर 55 million dollars worth of Ethereum जो है ये कॉइन बेस के ऊपर सेंड किए थे। और ट्वेल्थ ऑफ मे वही डेट है जहाँ से bitcoin की price जो है उसके अंदर हमको एक्चुअल डाउनफॉल जो था यहाँ पर देखने को मिला। तो ट्वेल्थ ऑफ मे को ये सारी की सारी चीज़ हो रही थी, सारी की सारी news आ रही थी। इनफैक्ट इलॉन मस्क का जो पूरा ड्रामा था वो भी इसी टाइम पे चल रहा था एंड ये सारी की सारी मूवमेंट उसी टाइम पे आई। तो यहाँ पर जो वितालिक बुतेरिन है ये इथेरियम के फाउंडर है, मतलब ये कोई टीए गाय फंडामेंटल गाय नहीं है जो ट्रेडिंग करें, लेकिन इनको कैसे पता है कि यहीं पर सेल करना ज़्यादा ज़रूरी है, कोई बहुत बड़ा मूवमेंट आने वाला है। जब आपका मार्केट में इन्फ्लुएंस हो, आपको लोग जानते हो, आपकी पावर हो, आपके पास बड़े अमाउंट की होल्डिंग हो, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं से तो news आपको मिल ही जाती है। तो वही एक चीज़ है जो इस मार्केट के अंदर होती है। और इनफैक्ट वितालिक बुतेरिन के साथ ये फर्स्ट टाइम नहीं हुआ है, लास्ट टाइम भी जब bitcoin की price एकदम काफ़ी पीक पे आ गई थी, वहाँ पर वितालिक बुतेरिन ने मेजर करेक्शन आने से पहले अपने जो इथेरियम थे वहाँ पर उस टाइम पे भी सेल करे थे। और ऐसे बहुत सारे केसेस हैं। इनफैक्ट चार्ली ली जब 2017 का टॉप था वहाँ पर उन्होंने अपने लाइट कॉइन सबसे पहले यहाँ पर सेल कर दिया था डंप आने से पहले। तो इन लोगों को क्या पहले से ही पता चल जाता है? आप खुद एक तरह से इंडिकेट करो, ये टीए नहीं करते हैं, ये एफए नहीं करते हैं, ये ट्रेडर्स नहीं है, लेकिन इनको ये ज़रूर पता होता है कि कहाँ पर सेल करना है, कहाँ पर हमको बाय करना है। क्यों? क्योंकि ये तो इंडस्ट्री लीडर्स हैं, इनका इन्फ्लुएंस है, इनके पास पैसा है, इनके पास पावर है। तो समझ रहे हो यहाँ पर मैं आपको क्या चीज़ बताना चाह रहा हूँ और ये क्यों बताना चाह रहा हूँ, ताकि आप समझो इस मार्केट के अंदर किस तरह से चीज़ें मूव होती हैं। इसलिए मैंने ये चीज़ जो है यहाँ पर शेयर करी। आप बताना इसके बारे में, व्हाट do you think, कि कोई एक बड़ा प्ले यहाँ पर हो रहा है या फिर we are thinking too much over it कि ऐसा कुछ नहीं है, नॉर्मल चलता है, ऐसे ही रैंडमली इन्होंने करा होगा। कॉमेंट्स में डाल के आप ज़रूर बताना। एंड उसी अकॉर्डिंग इस मार्केट के अंदर अगर आप आए हो ना, तो जो चीज़ मैं पहले आपको बोल रहा था, इस मार्केट के अंदर ये आपको बहुत उठा उठा के फेंकेगा, इस मार्केट में बहुत इसी तरह का मूवमेंट देखने को मिलेगा। क्योंकि रियल चीज़ यहाँ पर यह है कि यहाँ पर जो बड़े इंस्टीट्यूशंस, बड़े वेल्स, बड़े माइनर्स, एक्सचेंज, सबके सब उनको यहाँ पर सबसे ज़्यादा पैसा बनाना है। वो नहीं चाहते यहाँ पर रिटेलर्स और बाकी लोग यहाँ पर पैसा बनाएं। और हम जो यहाँ पर कंपीट कर रहे हैं, कितना टी एफ ए सारी चीज़ें कर रहे हैं, हम बहुत बड़े लेवल के यहाँ पर जो प्लेयर्स हैं उनके अगेंस्ट में यहाँ पर खेल रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर अगर हमको इन्वेस्ट करना है लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से उन चीज़ को देखो, क्योंकि इनका मेन काम यही होता है, क्योंकि ये यहाँ पर जो है शॉर्ट टर्म price मूवमेंट करके आपको डरा सकते हैं और बाहर निकाल सकते हैं, लेकिन जो हॉडलर्स हैं उनको बाहर नहीं निकाल सकते। जैसा अगर आप प्रीवियसली देखोगे, यहाँ पर प्रीवियस bitcoin की price हिस्ट्री में इतने सारे price मूवमेंट आए जहां पर हमेशा लोगों को शेक आउट करने की कोशिश करी। एंड मेन चीज़ यही होती है, जो टॉप पे बाय करते हैं इनको इतना डराओ कि ये निकल जाए इससे बाहर, निकलेंगे तो तभी तो फायदा होगा ना। लेकिन कुछ लोग यहाँ पर हॉडल करके रह जाते हैं और अगर उन्होंने हॉडल करा तो वो हमेशा उनको नई हाइट्स पे bitcoin की price लेके गई है। 2017 के अंदर भी यही चीज़ हुई थी, जिन्होंने टॉप पे बाय किया उनको इतना राइड, ऐसी ऐसी राइड से निकाला गया कि इंसान की हालत खराब हो जाए, भाई मुझे नहीं करनी ट्रेडिंग, <laughs> मुझे नहीं चाहिए bitcoin में जा रहा हूँ। और लोगों के साथ ये चीज़ हुई, लोग निकल गए। लेकिन जिन्होंने हॉडल किया आज के डेट में आप खुद देख लो वो किस लेवल पे यहाँ पर बैठे हैं। और यही चीज़ बार बार रिपीट होगी, ये साइकिल इसी तरह से रिपीट होगी। एंड जैसे जैसे लोग और स्मार्ट होंगे इस मार्केट में, समझेंगे कि अच्छा ऐसे मूवमेंट होता है, ये उससे और स्मार्ट तरीके निकालेंगे। इसलिए हमेशा ये चीज़ ध्यान रखना कि अगर एक चीज़ के बारे में ज़्यादा लोग बात करने लग जाते हैं मार्केट में तो उस, तो उसके वर्क करने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो यहाँ पर आप हमेशा ये चीज़ ध्यान रखना कि जब एक ही चीज़ हर कोई सोचता है तो हमेशा उसका ऑपोजिट सोचना ज़्यादा यहाँ पर बेटर है, क्योंकि ये यहाँ पर जो बड़े लोग हैं वो भी इसी तरह से मार्केट को मूव करेंगे। क्योंकि सब अगर एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं तो हमको तो उल्टा जाना है, इनको निकालो रिटेलर्स को बाहर, वो मेन चीज़ है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखना है इस मार्केट के अंदर। एंड इसलिए अभी भी मैं आपको कॉशियस होने के लिए बोल रहा हूँ। ऑल्दो bitcoin की price नए हाइट्स पे जाएगी, ये जो चार्ट मैंने आपको शो किया है ये जहाँ पर शो करता है, आप खुद देख सकते हो कि हमेशा फ्लक्चुएशंस आए हैं, price मूवमेंट करेक्शंस आए हैं, लेकिन इन दी एंड जाना हमको ऊपर है। लेकिन उससे पहले यहाँ पर जितने लोग crypto मार्केट के अंदर आए हैं उनको मूव आउट करने के लिए, उनको हिलाने के लिए कि वो लॉस में सेल करें, सारे के सारे वो जो टैक्टिक्स हैं, सारी चीज़ें हैं, फ्लक्चुएशंस यहाँ पर हमको देखने को मिलेगी बहुत बड़े बड़े। एंड करंटली भी यहाँ पर जो price का मूवमेंट है, यहाँ पर मैं आपको सतर्क रहने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर भी price के अंदर अच्छा खासा डिप आ गया है। पॉसिबिलिटी देखो ये भी हो सकती है कि मार्केट के अंदर अभी जो price है ना, यहाँ से ब्रेकआउट करके हम यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स पे जाएं, और जब फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स पे जाएंगे लोगों को ये लगने लग जाएगा, स्पेशली जो नए ट्रेडर्स हैं, कि हाँ यार अब हम वापस we are back in the game, हम ऊपर जाएंगे, वापस ऊपर जाएंगे। और वहीं पर जब लोग वापस एकदम से फोमो करके एंटर करेंगे, फिर से मार्केट ये कोलैप्स करके नीचे ला सकते हैं। तो इसलिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है, मैं वेट कर रहा हूँ फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर अच्छे वॉल्यूम का क्लोजर हमको देखने को मिले, क्योंकि कुछ साइड में और ऐसी गवर्नमेंट पर्सपेक्टिव से चीज़ें हो रही है जो थोड़ी सी कंसर्निंग है, जो मैं अगले वीडियो के अंदर पॉसिबली आपसे शेयर करूंगा, वो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ होने वाली है, बहुत चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। तो इसलिए अभी के लिए थोड़ा केयरफुल रहो, थोड़ा सा यहाँ पर पॉसिबिलिटी हो सकती है bitcoin की price के अंदर फ्लक्चुएशन है, अगर जंप करे यहाँ पर आता भी है ठीक है, हमको फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर अच्छे वॉल्यूम का वीकली क्लोजिंग चाहिए। जब तक वो नहीं आता है हमको बहुत केयरफुल रहना है, चाहे कितना ही यहाँ पर हमको मूवमेंट देखने को मिले। सिमिलरली डाउनवर्ड्स अगर मूवमेंट होता है तो यहाँ पर हम 30 से लेकर 34 का जो जोन है यहाँ पर भी टेस्ट कर सकते हैं, जहाँ पर लोगों का पेशेंस एकदम हिलाया जाए कि निकलो तुम बाहर, कहाँ बैठे हो, निकलो यहाँ से, निकल जाओ, खत्म होने वाला है सब कुछ, वो चीज़ें यहाँ पर की जाएंगी। तो उसी तरह से इस मार्केट को अब ये हिलाएंगे, which we have to see कि अब ये नेक्स्ट इनका मूवमेंट क्या होता है, क्या ये वापस फोमो क्रिएट करके थोड़ा सा जंप करते हैं फिफ्टी थाउजेंड पे लेके एंड लोगों को फंसा के नीचे लेके आते हैं, या फिर अभी लोगों को थोड़ा सा होप ये देते हैं कि शायद जंप आ सकता है, लेकिन उनको और दबाते हैं, जो दबे हुए उनको और दबाएं ताकि वो बाहर यहाँ पर निकल जाए। वो एक काफ़ी यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसलिए अभी सारी चीज़ों को लेके be very careful, be it bitcoin, be it alts, कोई भी ट्रेड्स ले रहे हो, लेवरेज ट्रेड ले रहे हो, बहुत सोच समझ के सारी चीज़ों को करो। और अब अगर नॉलेज पे ध्यान देना स्टार्ट नहीं किया है तो उस चीज़ को स्टार्ट करना चालू कर दो, क्योंकि मार्केट अगर आप वीडियो देख रहे हो आप समझ रहे होगे किस तरह से मार्केट यहाँ पर चलता है। एफ ए टी ए ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है सीखना, लेकिन ये जो मार्केट का पूरा का पूरा जो ये सिनेरियो है अनरेगुलेटेड मार्केट में, आपसे स्मार्ट लोग जो बैठे हैं उसको भी दिमाग में रखना बहुत ज़रूरी है कि वो क्या सोच रहे हैं, क्या चीज़ वो कर सकते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग बचने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ। ज़्यादा चीज़ें नहीं होंगी आपके पास, knowledge, stop loss, risk management, यही चीज़ है जो आपको हेल्प कर सकती है, लेकिन उस चीज़ को सीखना भी यहाँ पर जरूरी है। तो गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही। बाकी अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा और कुछ नया सीखने को मिला, लाइक का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलना। साथ में कमेंट्स करके बताओ इन सारी सिनेरियो के बारे में आपको क्या लगता है, क्या price मूवमेंट हो सकता है मार्केट में, आपको क्या लग रहा है जो चीज़ें हम बता रहे हैं, डज इट मेक सेंस या आपको लगता है कि नहीं we are thinking too much, comments में डाल के जरूर बताना। बाकी हमको Twitter के ऊपर आप फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक नीचे मिल जाएगा। और Telegram पे तो डेफिनेटली आप ज्वाइन करना, वहां पर बहुत सारी कूल update जो है हम रेगुलरली वहां पर शेयर करते रहते हैं, उसका भी लिंक नीचे मिलेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, bye bye.